नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM को लेकर नई जो अपडेट आ रही है उनके बारे में जानने वाले हैं। जैसे कि ANM को लेकर आए दिन आप लोगों को नया नया अपडेट देखने को मिल रहे हैं और जैसे कि ANM की बहाली को लेकर जो दस हज़ार सात सौ नौ बहाली है उनको लेकर हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं नीतीश कुमार जी, वहाँ पर भी इंफॉर्मेशन पहुँचा दिया गया है बहाली प्रक्रिया को लेकर, क्योंकि बहाली आप सबको पता है कि जितना रिजल्ट आया है उतना ही ये फंसता जा रहा है बहाली, क्योंकि एक केस के बाद दूसरे केस हो रहे हैं। ऐसे में बहाली में थोड़ा सा समय लगता है। तो नया आप कदम कर सकते हैं उठाया गया है जो कि ANM बहनों के द्वारा, और ये संघ इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं और क्या कुछ हो किया गया है वो सारा कुछ हम आपको बताने वाले हैं। जैसे कि इसमें हमने आपको बताए भी थे कि ये जो संघ के द्वारा जो कि एक पत्र लिखा गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और सेवा में माननीय मुख्यमंत्री जी के पास लिखा गया है। तो क्या इससे बहाली की प्रक्रिया में तेजी होंगे? जिस जिसके लिए ये पत्र लिखा गया है, क्या उस पर नीतीश जी जो हमारे मुख्यमंत्री जी है वो इस पर अमल करेंगे या कोर्ट के ही भरोसे छोड़ देंगे कि कोर्ट का डिसीजन आने पर आयोग जो डिसाइड करेंगे उस अनुसार होंगे? तो वो सारे कुछ हम आपको बताने वाले हैं, वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं कि सेवा में माननीय मुख्यमंत्री जी और बिहार तकनीकी सेवा आयोग विषय में आप देख सकते हैं, बिहार तकनीकी सेवा आयोग विज्ञापन विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस ए एन एम की नियुक्ति हेतु जो C W J C number चौ जो कि केस किया गया था हाई कोर्ट में, जो कि जिसकी केस नंबर जो चौदह सौ चौदह हज़ार सात सौ पचहत्तर था, उसको लेकर जैसे कि न्यायालय के द्वारा जो नया सुनवाई भी आया था, उस उसी को आलोक में ये संघ ने पत्र लिखे हैं कि उसी को मान्य करने के लिए। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उपयुक्त विषय के संबंध में जो महासंघ है उनकी ओर से आदर के साथ कहना है कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग की विज्ञापन संख्या सात बाईस के द्वारा जो ANM के दस हज़ार सात सौ नौ पदों की नियुक्ति हेतु जो विज्ञापन निकाला गया था, स्क्रूटनी करवाए गए, सारा प्रोसेस करवाया गया। उसके बाद एक जून दो हज़ार तेईस में जो अठारह वाला नियमावली थे उसको निरस्त कर कर तेईस वाला नियमावली लागू करके उस पर एग्ज़ाम पैटर्न लाया गया। उसके बाद जो केस का प्रोसेस होले हुए और केस में जीत दर्ज के बाद इन सब का मांग है कि जब हाई कोर्ट ने हम लोगों को जीत मतलब कि उसके पक्ष में सुनवाई दे दी है, तो फिर आयोग ने ये जो नया रवैया है वो किस तरीके से ले रहे हैं इसके लेकर आ, ये जो संघ है ये पत्र लिखे हैं और मुख्यमंत्री जी के द्वारा, मुख्यमंत्री जी के पास लिखे हैं, जिसमें कि बहाली को ये लोग मांग कर रहे हैं कि पूर्व नियमावली, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ANM की नियुक्ति हेतु निकाले गए विज्ञापन के अनुरूप तथा वर्ष 2018 की नियमावली के आधार पर नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण करने हेतु न्यायादेश एक दो हज़ार मार्च दो एक मार्च 2024 को पारित किया गया था। अतः महासंघ के सादर अनुरोध है कि माननीय उच्च न्यायालय पटना के 1 मार्च 2024 को पारित न्यायालय आलोक में यथाशीघ्र ANM की नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण करने संबंधित आदेश बिहार तकनीकी सेवा आयोग को देने की कृपा की जाए। ये मतलब कि संघ के द्वारा लिखा गया है और इसमें यदि हम बात करें तो ये मुख्यमंत्री जी के पास लिखे गए हैं, जो कि ANM की बहाली को लेकर जो पुराने प्रोसेस थे उसको लेकर। तो आगे क्या कुछ होती है, जो अपडेट आएंगे वो सारी जानकारियाँ हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें, जैसे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन ANM की रिगार्डिंग आते हैं तो वो सारे इन्फॉर्मेशन हम आप तक ज़रूर पहुंचाते रहते हैं और आगे भी जो इन्फॉर्मेशन आएंगे वो सारे आप तक ज़रूर पहुँचेंगे।